यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ येद्रपा का पूरा नाम बुकानाकेरे सिधिलिंगपा येद्रपा है येद्रपा का जन्म 27 परवरी 1943 को करनाथक की मांडिया जिले के बुकानकेरे में हुआ था करनाथक के तुमकुर जिले में येदी रूर स्थान पर संत सिध्ध लिंगवेश्वर द्वारा बनाई गई शेफ मंदिर के नाम पर उनका नाम करण किया गया लिंगायस समुदाय के येदुरपा जब चार साल के थे तब ही उनकी मा पुट तायम्मा का नधन हो गया था पिता सिधिलंगापा ने ही उनका पालन पोशन किया करनाथक लिंगायस समुदाय के उप्रभाव शाली नेता है येदुरपा आट में स्नातक है 1965 में उस समाज कल्यान विभाग मी कलर्क बने बाद में वो शिकारीपुर चले गए जहां उन्होंने वीरभद्र शास्त्री चावल मिल में कलर्क की नोक्री की साल 1967 में वीरभद्र शास्त्री की बेटी मैत्रा देली से उनकी शादी हुई बाद में उन्होंने शिमोगा में हार्डवेर की दुकान खोली यद्रपा के दो बेटे बिवाई रागवेंद्र और विजियेंद्र और उनकी तीन बेटियां अरुनादेवी, पदमावत और उमादेवी हैं साल 2004 में उनकी पत्नी का कुएम में गिरने से देहान्थ हो गया उनकी मौत रहस्यमई बनी रही यद्रपा का नाथक में बीजेपी के पहले मुखे मंत्री बने और उनकी नित्रत्यों में ही बीजेपी ने साल 2008 के विधानसभा चुनाफ में जोदार जीत हासिल की थी उनकी राज़नती के जीवन की शुरुआत साल 1972 में हुई थी जब उनकी शिकारीपूरा तालुका जनसंग का अध्यक्ष बनाया गया था साल 1967 में उन्हें जनता पार्टी का सचिव बनाया गया साल 1983 में वो पहली बार विधायक चुने गए इसके बाद वो लगातार छे बार शिकारीपूरा से विधायक चुने जाते ही रहे और इसके अलावा दो बार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं साल 1988 में यद्रप्पा को पहली बार बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष चुनाँ गया साल 1994 में विधानसभा चुनाफ में यद्रप्पा हार गए और उन्हें विधानसभा में विपक्ष का नेता बनाया इसके बाद 1999 में भी वो चुनाफ हारे इस पर बीजेपी ने उन्हें MLC बनाया यद्रप्पा नवंबर 2007 में भी जनता दल सेक्चुलर के साथ गठबंदन सरकार गिरने से पहले कुछ समय के लिए मुख्य मंत्री रहे थे एक बार फिर से वो करनाटक के मुख्या बने हैं लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि इस बार वो कब तक कुर्सी पर रहेंगे खबर अभिता के लिए भरत भूश्टन शर्मा के रिपोर्ट झाल